Hello viewers, welcome back to Daily Health Tips. आज के इस वीडियो में हम जाने वाले हैं गहरी सांस लेने के चमत्कारी फायदों के बारे में। जी हाँ, जिंदा रहने के लिए ना सांस लेना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ सांस लेना ज़रूरी नहीं है। सांस तो सभी लेते हैं, लेकिन हर किसी के पास सांस लेने का सही तरीका नहीं होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। कुछ लोग ना नाक के बजाय मुंह से सांस लेते हैं, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है और ना ही कोई काम की है, और इसके बहुत से आपको जो है नुकसान होते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। गहरे श्वास का अभ्यास करें तो आप एकदम हेल्दी तंदुरुस्त रहते हैं। सामान्य भाषा में गहरी सांस लेने को ना deep breathing कहते हैं, तो वही मेडिकल की भाषा में इसे ना डायाफ्रामेटिक breathing कहते हैं। तो आइए जानते हैं गहरी श्वास की विधि क्या है और इससे मिलने वाले फ़ायदे क्या हैं। सबसे पहले देखते हैं गहरी सांस लेना क्यों ज़रूरी है। गहरी सांस लेने पर ना इनडायरेक्ट रूप से सेहत और सौंदर्य को लाभ पहुंचते हैं, जैसे बालों का झड़ना कम होता है और स्किन का ग्लो बढ़ जाता है। जब हम गहरी सांस लेते हैं ना तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती है। ये ऑक्सीजन ना हमारे ब्लड के साथ मिलकर पूरे शरीर में सर्कुलेट होती हैं। इससे हमारे बॉडी के अंदर ना सभी ऑर्गन्स जो होते हैं, हार्ट, लीवर, किडनी जैसे सभी ऑर्गन्स ना अपना अपना काम सही तरीके से कर पाते हैं। लंबी और गहरी सांसें लेने से ना दिल को सही मात्रा में ऑक्सीजन मिलती है और दिल की गति जो है तेज़ हो जाती है, यानी हार्ट बीट जो है फास्ट हो जाती है, जिससे आंखों और दिमाग तक ना खून ठीक से पहुंच पाता है और आंखें और दिमाग स्वस्थ रहते हैं। और ना दिमाग को ठीक से काम करने के लिए भी ये जो गहरी सांसें काफ़ी हेल्प करती हैं, जैसे कि मस्तिष्क के सोचने, समझने, सही निर्णय लेने की क्षमता भी बढ़ जाती है। जी हाँ, खुली फिजा और ताज़ी हवा में सांस लेने से श्वासन तंत्र, मतलब जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, सही तरीके से काम करता है और आपको विभिन्न श्वासन रोग जैसे दोस्तों अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और सीने में दर्द जैसी प्रॉब्लम्स के ख़तरे से भी ये सुरक्षित रखता है। तो इसीलिए आप गहरी सांसें लें, अपनी सेहत बनाइएगा। और इसका अगला फ़ायदा है लंबी और गहरी सांसें लेने से दिमाग ठीक से काम करने के साथ आपको ना टेंशन दूर होती है, डिप्रेशन की प्रॉब्लम दूर होती है, रात में नींद अच्छी आती है, गहरी नींद आती है, रात में नींद नहीं टूटती है, एंग्जाइटी और साथ ही तनाव जो होता है वो पूरा दूर हो जाता है, दिमाग एकदम सुकून में आ जाता है, आपको खुशी महसूस होती है और साथ ही गुस्सा कम आता है। और ना दोस्तों आप शांत रहते हैं, फोकस आपका बढ़ता है अगर आप पढ़ाई करते हैं और नींद अच्छी आती है तो रोगों से जल्दी रिकवरी में भी मदद मिलती है। अगर आप बीमार हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है गहरी सांसें लेना।
साथ ही कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो कि कब्ज से परेशान रहते हैं, और आपको पता है कब्ज कैसे लोगों को होती है? जो ठीक से सांस नहीं लेते हैं उन लोगों को। गहरी साँसें लेने से ना जो आपका हाजमा है वो सही तरीके से काम करता है और गहरी सांस लेने से पाचन तंत्र हमेशा स्वस्थ रहता है, ठीक है। तो अब आपने जाने फ़ायदे, अब देखते हैं गहरी श्वास लेने की विधि क्या है। सबसे पहले आप आराम से बैठने या लेटने के बाद धीरे धीरे नाक से सांस लेते हुए अपने पेट को हवा से भर लीजिए। इसके बाद में आप नाक से ही धीरे धीरे हवा को बाहर निकालें। इस क्रिया को करते समय आप अपना एक हाथ पेट और दूसरे हाथ को सीने पर रखें, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है वैसे, ठीक है। अब धीरे धीरे से सांस लेते समय पेट में हवा भरने की क्रिया को महसूस कीजिए। साथ ही सांस को छोड़ते समय पेट के नीचे जाने को भी आप अनुभव करें। इस विधि से जब आप रोज़ाना गहरी श्वास लेने की प्रक्रिया को शुरू करेंगे तो आप अपने आप में महसूस करेंगे कैसे आपके शरीर से बीमारियां अपने आप दूर हो रही हैं। आप दिन प्रतिदिन अपने आप को बहुत तंदुरुस्त और हेल्दी के साथ फिट महसूस करेंगे। तो आज से आप भी ना deep breathing exercise को अपनाएं और फील करें अपने अंदर चेंज, कैसे आपकी हेल्थ हो रही है बेहतर।